चलिए आइए दोस्तों, अब यहाँ पे हम ऑडिट में अपना नेक्स्ट लेक्चर आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, लेक्चर नंबर टू। अब मैंने आपके लिए यहाँ पे नोट्स प्रिपेयर कर दिए है, तो बिल्कुल हम यहाँ से ही कंप्लीट कर लेंगे अपना ऑडिट, ठीक है। देखिए ये नोट्स पार्ट वन है, पार्ट टू भी अभी काम चल रहा है तो पार्ट टू भी आपको मिल जाएगा। ये चैप्टर वन का पार्ट वन है, ठीक है। ये नोट्स कैसे मिलेगा, तो बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैंने आपको स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के एस एम एस एम के नोट्स प्रोवाइड किए थे कि आप जाइए टेलीग्राम चैनल पे अपने ग्रुप पे, ठीक है। अपना ग्रुप की लिंक यहाँ पे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में ही मिल जाएगी, ठीक है। तो यूट्यूब चैनल पे जाइए हमारा, वहाँ पे अबाउट सेक्शन में जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस होते हैं, वीडियो, प्लेलिस्ट, कम्युनिटी, अबाउट, ठीक है। तो अबाउट सेक्शन में आप जाएंगे, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा था आपके एसएम के लिए, तो बिल्कुल उसी तरीके से टेलीग्राम में आपको जाना है और मुझे मैसेज कर देना है, आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और नहीं भी मिलते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको वापस से वो प्रोसीजर बता दूंगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हम सबसे पहले काम करते हैं कि लास्ट लेक्चर में, मतलब कि लास्ट लेक्चर में हमने जितना पढ़ा था वो सबसे पहले रिवाइज़ कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे अब से मैं नोट्स में पढ़ा रहा हूँ तो यहाँ पे एक बार के लिए आपको सारी चीज़ें बता दूँ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर वन हम डिस्कस कर रहे थे nature, objective and scope of audit के बारे में। इसमें सबसे पहले एक हमने पॉइंट पढ़ा था, बाकी इंट्रोडक्शन भी है लेकिन इंट्रोडक्शन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें कुछ है नहीं, एक बार आप रीड कर सकते हैं अपने मॉड्यूल में से अगर करना चाहे तो, ठीक है। अब मेन चीज़ की बात करें ओरिजिन ऑफ ऑडिट, ऑडिट की यहाँ पे ओरिजिन की बात हो रही थी, तो यहाँ पे हमने तीन चार पॉइंट डिस्कस करे थे। सबसे पहला पॉइंट हमने यहाँ पे डिस्कस करा था कि सर सबसे पहले ऑडिट का यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हमें पहली बार अभी से देखने को मिल रहा है, मतलब कि आज के ज़माने में ऑडिट का यहाँ पे स्टार्टिंग हुआ है ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि ऑडिट बहुत पहले से चलता आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे बेसिकली अगर हम कैलकुलेशन भी करना चाहें कि कब से ऑडिट चल रहा है तो बहुत पहले से चल रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर हम सबूत की बात करें तो हमें एक सबूत तो यहाँ पे मिला ही था। कहते हैं कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में ये चीज़ ऑलरेडी डिफाइन करी गई है, ठीक है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, जो कि फोर्थ सेंचुरी की यहाँ पे बात हो रही है, फोर्थ सेंचुरी बीसी की, ठीक है। तो वहाँ पे कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, उस टाइम के अर्थशास्त्र में ऑडिट का जिक्र किया गया है। वहीं पे अगर कहा जाए तो उस टाइम पे फिक्स अकाउंटिंग ईयर के बारे में इस चीज़ में बताया गया है, ऑडिटिंग के बारे में डिस्कस किया गया है, और उसमें ये बताया जा रहा है कि सर फिक्स अकाउंटिंग ईयर के बारे में जिक्र किया गया है। एंड यहाँ पे close of account and audit for the same, ठीक है। तो प्रोसीजर है अकाउंट का, ये पूरे का पूरा क्लोजर वगैरह, ठीक है, अकाउंटिंग ईयर से अकाउंटिंग ईयर क्लोज होता है अकाउंट, ये सारी डिस्कशन ऑलरेडी वहाँ पे हो चुकी है।
कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि सर ऑडिट वहाँ से चलता आ रहा है, कोई नया टॉपिक यहाँ पे नहीं है, बहुत पहले से ऑडिटिंग चलता आ रहा है, अकाउंटिंग चलता आ रहा है, ठीक है। इसके बाद हमने यहाँ पे मतलब समझा था कि सर ऑडिट एग्जैक्ट क्या नया वर्ड है या फिर कहीं से डिराइव हुआ है। तो अगर मैं बता दूं कि सर ऑडिट का ओरिजिनल वर्ड जो है लेटिन से रिलेट करता है, लेटिन वर्ड ऑडी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑडिट आप कह सकते हैं, ऑडिट कह सकते हैं, ठीक है। स्पेलिंग मेन है, ठीक है, आपको लिखना है बोलना नहीं है, तो स्पेलिंग मेन है, प्रोनाउंसिएशन अपने तरीके से आप देख लीजिए। तो यहाँ पे इस वर्ड से डिराइव हुआ है, ये बेसिकली ये लेटिन वर्ड है और इसका मतलब यहाँ पे हुआ करता है टू हियर, ठीक है, सुनना, राइट। तो यहाँ पे कहता है कि ऑडिट आपको जो है यहाँ पे कहा गया है। तो बेसिकली लेटिन वर्ड जो ये ऑर्डर है उसका यहाँ पे मीनिंग आपको दे रखा है। इस मीनिंग से यहाँ पे क्या मतलब कहना चाहता है, तो कहता है कि ऑडिटर इस चीज़ से मतलब कि ऑडिट क्यों करता है, तो यहाँ पे ये लेटिन वर्ड का मतलब ये निकल के आता है कि ऑडिटर जो है अपना अकाउंट्स वगैरह प्रिपेयर करता है उस चीज़ से यहाँ पे ये देखता है कि सर अपने ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज़ है उनका यहाँ पे वर्क किस तरीके से, क्या वो केयरलेसली काम कर रहे हैं, क्या वो आपका जो है सारी चीज़ों का केयर कर रहे हैं या फिर नहीं, ये चीज़ें, ठीक है। इसी के बाद हमने यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पढ़ा था sir, coming more recent history, मतलब कि थोड़ा सा वक्त चलता गया, कौटिल्य के अर्थशास्त्र की बात बहुत पुरानी, ठीक है, उसके बाद भी ये ऑडिट चलता ही रहा है, ठीक है, थोड़ा सा समय गया, कमिंग कहता है टू मोर रिसेंट हिस्ट्री, ठीक है। तो कहता है कि यहाँ पे हमने फर्स्ट ऑडिटर जनरल नाम से जो है ऑडिटर को अपॉइंट करवा दिया था ऑफ इंडिया, ठीक है। किसने अपॉइंट किया था, तो कहता है कि उस टाइम पे वो ब्रिटिश चल रहा था, ठीक है, तो ब्रिटिश इंडिया ने यहाँ पे ये ऑडिटर के नाम से अपॉइंटमेंट स्टार्ट कर दी थी। कहता है first auditor general of the India was appointed in the British India in 1860, ठीक है, having both accounting and auditing function. उस टाइम पे अकाउंटिंग और ऑडिटिंग फंक्शंस के लिए यहाँ पे first auditor general of the India appoint किया गया 1860 में ब्रिटिश इंडिया के द्वारा, ठीक है। कहता है कि यहाँ पे later on office of the auditor general was given statutory recognition and presently जो controller and auditor general of the India के नाम से जो यहाँ पे सुना जा रहा है ये वही चीज़ है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे controller and auditor general of the India, जिसे हम शॉर्ट में सी ए जी कहते हैं, ठीक है, शॉर्ट में सी ए जी कहते हैं, लेकिन शॉर्ट फॉर्म हमें याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, लेकिन हम एग्जाम में लिखेंगे नहीं, हमें फुल फॉर्म ही लिखना पड़ता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो आपकी यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, तो अथॉरिटी है, वो यहाँ पे बेसिकली अभी ऑडिटिंग का काम कर रही है गवर्नमेंट के रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर का, मतलब कि गवर्नमेंट की यहाँ पे जो ऑडिटिंग का वर्क है वो इनका है, ठीक है। Controller and auditor general of the India. इसके बारे में आप लॉ में भी पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने आपको लेक्चर नंबर वन में आपको डिटेल में बता दिया था कि सर यहाँ पे लॉ ऑडिट एंड ऑडिटर के बारे में यहाँ पे एक चैप्टर है आपका लॉ के अंदर, जहाँ पे बेसिकली डिटेल में आप ये चीज़ पढ़ते हैं कि सर ऑडिटर से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें सी ए जी करता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आपको बेसिकली नॉर्मल पॉइंट गिवन था, हर एक स्टूडेंट को यहाँ पे पता होता है कि सर यहाँ पे institute of chartered accountant of India को एस्टेब्लिश करा गया था बेसिकली, ठीक है, ताकि ये ऑडिटिंग का काम जो है वो आसान हो सके। तो इन्होंने क्या करा है सर, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए यहाँ पे बेसिकली आपको प्रोफेशनल कोर्स प्रोवाइड करते हैं और बेसिकली इसे एस्टेब्लिश करा गया था 1949 के अंदर। ये एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पे आईसीएआई का मानना हो सकता है कि ये तो बेसिक नॉलेज है, हर एक चीज़ को हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए ये पॉइंट, ठीक है। और बेसिकली मेरे ख्याल से भी हर एक स्टूडेंट को पता होना ही चाहिए, चाहे वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो ना हो, ये तो नॉर्मल आपका पॉइंट है कि जिस कोर्स को आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, उसका एस्टेब्लिशमेंट, उसका फुल फॉर्म, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद हमने पढ़ा था कि सर मीनिंग क्या होता है ऑडिट का, ठीक है, और उसके बारे में और कोई चीज़ें पढ़ी थी। तो कहता है सबसे पहले मीनिंग क्या होता है सर ऑडिट का, तो ऑडिट का मीनिंग कहता है कि ऑडिट एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है। ऑडिट एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है, मतलब कि बिना किसी रोक जोक के, मतलब कि बिना किसी रिलेशन के एक इंडिपेंडेंटली यहाँ पे एग्जामिन किया जाता है किस चीज़ का सर, और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का। किसके financial instrument information sir, financial information of any entity, कोई भी एंटिटी, चाहे वो प्रॉफिट ओरिएंटेड हो या फिर ना हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे वो साइज़ के हिसाब से छोटी बड़ी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इररिस्पेक्टिव ऑफ इट्स साइज़ और लीगल फॉर्म, ठीक है। When such an examination is conducted with a view to expressing an opinion, opinion यहाँ पे देने के लिए अगर हम ऐसे एग्जामिनेशन को इंडिपेंडेंटली वर्क कर रहे हैं तो इसी एग्जामिनेशन को हम क्या कह देंगे सर, ये ऑडिट है, ठीक है। इसी के साथ मैंने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मार्क करके रखा है कि यहाँ पे ध्यान रहे सर, अंडरस्टैंड करिए कि the preparation and presentation of financial statement of the entity is responsibility of management of the entity. ध्यान रहे सर, यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर करना, प्रेजेंट करना सही से, ये सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, मैनेजमेंट की। एमसीक्यू में खूब पूछा जाता है कि पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, किसकी है, तो मैनेजमेंट की। ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ये फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पे शो करे गए उसे अच्छे से एग्जामिन करना इंडिपेंडेंटली, क्या ये सही है, ट्रू एंड फेयर पिक्चर दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मैनेजमेंट की कि मैनेजमेंट ये सारी चीज़ें सबसे पहले प्रिपेयर करेगा, प्रेजेंट करेगा और ऑडिटर फिर उसे चेक करेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्टली, कहता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है कंपनी का, एंटिटी का, ये मिसलीड नहीं कर रहा है, ये बताइए, ठीक है। मिसलीड नहीं कर रहा है तो इसे आप कैसे कंफर्म करेंगे, कैसे इंश्योर करेंगे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बेसिकली इसके लिए हमने शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे ध्यान रखा था, मैंने समरी यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है ऊपर के पॉइंट की, ठीक है, कि एंट्री से रिलेटेड तीन पॉइंट है, स्टेटमेंट से रिलेटेड दो पॉइंट है और एक नॉर्मल पॉइंट है। टोटल आपके हो जाते हैं छः पॉइंट, ठीक है। सबसे पहले एंट्री से रिलेटेड की बात करें तो सर एंट्री से रिलेटेड यहाँ पे तीन पॉइंट है। सबसे पहले तो जहाँ आप पे अकाउंट जो प्रिपेयर कर रहे हैं वो एंट्री से ही ड्रॉन अप होना चाहिए, ठीक है। एंट्री के रेफरेंस से ही ड्रॉन अप होना चाहिए, मतलब कि अकाउंट जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं, अकाउंट जो आप बना रहे हैं वो एंट्री के माध्यम से ही बनाएंगे, ठीक है। बिना एंट्री के कोई अकाउंट नहीं बनाएंगे, क्योंकि बिना एंट्री के अकाउंट बनाना मतलब कि आप यहाँ पे कहीं ना कहीं फ्रॉड करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ट्रांजेक्शन होगा तो एंट्री होगी और एंट्री होगी तो अकाउंट्स होंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ध्यान रहे सर जितनी भी एंट्री लिख रहे हैं वो आपका सपोर्टेड होना चाहिए, सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस, जैसे कि कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड इनवॉइस लेके आइए, ठीक है, ये सारी चीज़ें एग्जाम्पल मैंने दिया। इसके बाद ध्यान रहे थर्ड पॉइंट कहता है none of the entry has been omitted, ऐसी कोई भी एंट्री नहीं होनी चाहिए जो कि ट्रांजेक्शन हुआ है लेकिन उसकी एंट्री करना हम भूल गए हैं, ठीक है। ऐसी कोई भी एंट्री नहीं होनी चाहिए जो आप ओमिटेड मतलब कि भूल गए हैं, ठीक है। इसके बाद स्टेटमेंट से रिलेटेड दो पॉइंट। सबसे पहले तो ध्यान रहे सर स्टेटमेंट जो है वो आप एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही प्रिपेयर करेंगे, और दूसरा एक और चीज़ की है स्टेटमेंट जो है वो प्रेजेंट करना चाहिए true and fair picture of the operational result, मतलब कि जो भी चीज़ है जिस चीज़ के लिए स्टेटमेंट बनाया गया है पूरे का पूरा, ठीक है, उस रिजल्ट का, ठीक है, ट्रू एंड फेयर पिक्चर देना चाहिए। मतलब कि अगर थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी आपका यहाँ पे स्टेटमेंट देख रही है, फॉर एग्जांपल इन्वेस्टर है, बैंकर है, ठीक है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे आगे पॉइंट है, ठीक है। तो यूज़र्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसा वर्ड लिखा जाता है कि ये यूज़र्स अगर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखे, ठीक है, तो उन्हें ट्रू एंड फेयर पिक्चर देखना चाहिए, सही सही चीज़ें हमें दिखनी चाहिए। तो ये सही सही चीज़ें दिखे इसके लिए ऑडिटर होता है। मतलब कि अगर मैं सबसे पहले तो हमने क्या कहा सर, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, मैनेजमेंट की। मैनेजमेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करेगा, प्रेजेंट करेगा, ऑडिटर इसे चेक करेगा ताकि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, बैंकर हो गए आपके, ठीक है, शेयर होल्डर हो गए, ये सारी चीज़ें, इन्वेस्टर हो गए, तो ये लोग जो है वो सही से true and fair picture view कर पाए, इसके लिए होता है ऑडिटर। कि ऑडिटर सबसे पहले ये सारी चीज़ें देखेगा और बताएगा कि हाँ जी ये बिल्कुल सही है, अब अब इसे आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे वही कह रहा है कि जो स्टेटमेंट है वो as per accounting standard prepare हुआ है या नहीं, ऑडिटर चेक करेगा। इसके बाद कहता है ट्रू एंड फेयर पिक्चर दे रहा है या फिर नहीं, वो चेक करेगा। तो ये सारी चीज़ें आपसे क्या हो गए सर, ये इंश्योर करेगी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक प्रॉपर कैलकुलेशन के साथ प्रिपेयर हो चुका है, ठीक है। ये टोटल फाइव पॉइंट हो गए। और सिक्स्थ पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो इन्फॉर्मेशन है आपके ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो आपने इन्फॉर्मेशन लिखी है वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना चाहिए, ठीक है। दो दो मीनिंग वाली चीज़ें नहीं होनी चाहिए, एकदम क्लियर होनी चाहिए, अनएम्बिजियस होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल सिक्स पॉइंट आपके हो जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, इवन पूछा गया है, आप भी ध्यान रखिए, ठीक है। इसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट कहता है ऑडिटिंग प्रोवाइड एंश्योर, ठीक है, एश्योरेंस प्रोवाइड करता है ऑडिटिंग। ऑब्वियसली मैंने अभी अभी कहा कि सर मैनेजमेंट जो है क्या करता है, सर सबसे पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर एंड प्रेजेंट करता है, ऑडिटर इसे चेक करेगा और ऑडिटर कहेगा कि ये ट्रू एंड फेयर है या फिर नहीं, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा सर, इसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बेसिस पे अपनी थर्ड पार्टी जो यूज़र्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ठीक है, यूज़र्स बेसिकली जो बैंकर होते हैं, इन्वेस्टर हो सकते हैं, मल्टीपल हो सकते हैं, इसके बारे में है पॉइंट आपके पास में, नेक्स्ट में अभी हम पढ़ेंगे, इस चैप्टर के अंदर ही है। तो वहाँ पे हम पढ़ेंगे तो यूज़र्स हम हमारा यूज़र्स क्या करेंगे, ये स्टेटमेंट के बेसिस पे अपना डिसीजन ले पाएंगे। तो बेसिकली ऑडिटर का यहाँ पे मेन काम होता है। तो ऑडिटर जो है वो ऑडिटिंग करके यहाँ पे एश्योरेंस प्रोवाइड करता है कि हाँ अब आप इसमें से अपने डिसीजंस ले सकते हैं, ठीक है। तो एश्योरेंस किसको प्रोवाइड होता है सर, यूज़र्स को, क्योंकि यूज़र्स को कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर नहीं, कंपनी के साथ ट्रांजेक्शन करना है या फिर नहीं, ये सारे डिसीजन लेने होते हैं। और इसीलिए ऑडिटिंग एक मेन आपका पार्ट बन जाता है, यूज़र्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है, क्योंकि जैसे ही ऑडिटर आपको ये कहेगा कि सर सब कुछ सही है, आप अपना डिसीज़न ले सकते हैं, तो उसके बाद ही इनका जो है काम चालू होगा, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे ऑडिटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे ऑडिटिंग और एश्योरेंस प्रोवाइड करता है, बेसिकली कहता है कि it's basic nature lie in provide assurance to users, providing confidence to user of financial statement, ठीक है। क्या वर्ड आ गया sir, user of financial statement. इसके बारे में डिटेल में पॉइंट है आपके, आपके इसी चैप्टर में डिटेल में पॉइंट है कि sir users of financial statement में कौन-कौन से पर्सन आते हैं, उस पर्सन के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन है, तो इससे रिलेटेड बिल्कुल घबराइए नहीं, इसी चैप्टर में आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बेसिकली मैंने नॉर्मल एग्जांपल तो दे ही रखे हैं, बैंकर है, शेयर होल्डर, इन्वेस्टर है, ये सारे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ठीक है। तो ये यूजर्स है आपके, बेसिकली इनको डिसीजन लेना होता है। अगर ऑडिटिंग आपका हो चुका तो ये उन्हें कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करता है कि हाँ अब हम अपने डिसीजंस ले सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली पॉइंट है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे ख्याल से, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है, तो अच्छे से इस पर प्रिपेयर करिए। हो सकता है इस पर केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है इसमें छोटे मोटे क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है इसमें एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे मेन पॉइंट तो इतना ही था, इतना ही आपका है, इससे ज़्यादा इसमें कोई डिस्कशन नहीं है। इसके बाद फोर्थ पॉइंट बात करें कि इंटर Nature है इसका ऑडिटिंग का। इसका मतलब यहाँ पे हुआ कि ये जो ऑडिटिंग है वो काफ़ी सारे सब्जेक्ट को अपने अंदर इंक्लूड करता है, हमने यहाँ पे पढ़ा था सर। सबसे पहले कहता है कि ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग, उसके बाद कहता है ऑडिटिंग एंड लॉ, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी कि सर अकाउंटिंग क्यों यहाँ पे रिलेट करता है ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग, क्योंकि इसलिए क्योंकि हमें यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने होते हैं और financial statement is nothing is accounting, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक तरीके का अकाउंटिंग प्रोसेस ही है, ठीक है, इसलिए अकाउंटिंग का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद लॉ, तो लॉ की इंफॉर्मेशन होना ज़रूरी है क्योंकि एंटिटी से रिलेटेड काफ़ी सारे लॉ अफेक्ट होते हैं, लेकिन एज अ ऑडिटर यहाँ पे कुछ लॉ के हिसाब से जनरल जनरल चीज़ें आपको प्रोविज़न पता होनी चाहिए जितना आपको यहाँ पे सिलेबस में पढ़ाया अभी जा रहा है, ठीक है। तो ऑडिटर को थोड़ा बहुत गुड नॉलेज होना चाहिए, कहता है कि of the business law affecting the entity, ठीक है। एंटिटी को जितने जितने लॉज अफेक्ट हो रहे हैं उससे रिलेटेड आपके पास में नॉलेज होना चाहिए। बेसिकली ये एडवोकेट का काम होता है लॉ के बारे में डिटेल अंडरस्टैंडिंग, लेकिन आपके पास में ऑडिटर को थोड़ा बहुत नॉलेज होना ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद कहता है कि ऑडिटिंग एंड इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स के बारे में आपके पास में क्या इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तो कहता है कि इकोनॉमिक्स के overall environment of the client, हमारा जो क्लाइंट है उससे रिलेटेड उनकी जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट की डिमांड क्या रहती है, उनका सेल परचेज क्या रहता है, उससे रिलेटेड ओवरऑल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। हालांकि आप डिटेल इन्फॉर्मेशन नहीं है क्योंकि आप इकोनॉमिस्ट नहीं है, लेकिन ऑडिटर है, इससे रिलेटेड कुछ ओवरऑल इन्फॉर्मेशन आपके पास में होनी चाहिए। बिहेवियरल साइंस के बारे में तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि प्रोफेशनल पर्सन है तो बिहेवियरल आपका सही से होना चाहिए, ठीक है। स्टेटिस्टिक मैथ्स के बारे में मैंने आपको सैम्पलिंग का एग्जांपल दिया था कि ऑब्वियसली हमें यहाँ पे सैम्पलिंग वगैरह करना पड़ता है, इन्वेंट्री वैल्यूएशन करना पड़ता है, तो स्टेटिस्टिक एंड मैथमेटिक्स का तो नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इवन यहाँ पे मैं कहूँ ये सारी चीज़ें अब कंप्यूटर बेस होने लगी है, प्रोग्राम बेस होने वाली है, ठीक है। तो डेटा प्रोसेसिंग से रिलेटेड आजकल यहाँ पे कंपलसरीनेस नॉलेज आपके पास में बन जाता है कि नॉलेज होना कंपलसरी ज़रूरी है। इवन आप अपने आर्टिकलशिप पे भी देखते हैं कंप्यूटर की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो डेटा प्रोसेसिंग के बारे में इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट एफएम, ऑब्वियसली आपको पता ही है कि ये सारी चीज़ें तो स्टार्टिंग से ही लेके बिजनेस के स्टार्टिंग से लेके एंड तक ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का नॉलेज यूज़ होता है, जैसे कि वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ठीक है, फाइनेंशियल टेक्निक्स वगैरह, रेशियो एनालिसिस, ठीक है, ये सारी चीज़ें। और प्रोडक्शन, प्रोडक्शन मतलब कि गुड्स के अंदर क्या क्या चीज़ें यूज़ होती है, तो ओवरऑल एक इन्फॉर्मेशन आपके पास में होनी चाहिए कि क्लाइंट जो यहाँ पे गुड्स बना रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है, उससे रिलेटेड हमें सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। रॉ मटेरियल क्या है, ठीक है, उसका क्या प्राइस रहता है, उसके बारे में क्या चीज़ होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट होता था, हमने पढ़ा था कि ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिट, ऑब्जेक्टिव क्या रहता है ऑडिट का। तो चार पॉइंट याद रखने हैं। सबसे पहले एक रीजनेबल एश्योरेंस, ध्यान रहे सर वर्ड है रीजनेबल, एब्सोल्यूट नहीं है। इस पर खूब क्वेश्चन पूछे जाए और पूछे जाएंगे, ठीक है, पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। कहता है कि आपके पास में ऑडिटिंग जो है वो absolute info absolute assurance provide करता है, या क्या सही है या फिर गलत? तो आंसर is गलत है, क्योंकि ऑडिटिंग जो है ऑलवेज केवल और केवल रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करता है। बेसिकली हम यहाँ पे बोलते हैं ना कि 99% तो I am sure, लेकिन 1% श्योरिटी नहीं है, इसे हम कहते हैं रीजनेबल। रीजनेबल मतलब कि एकदम से हम 100% तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ अच्छे से हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि सर 99% तक तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हाँ एश्योरेंस हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है कि to obtain reasonable assurance audited auditing का ये काम होता है, ऑब्जेक्टिव क्या होता है। तो सबसे पहले रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना, उसके बाद हमें यहाँ पे इंश्योर करना कि क्या financial statement free from material misstatement है। मटेरियल मिसस्टेटमेंट का मतलब होता है फ्रॉड, ठीक है, मिस्टेक वगैरह जो है वो फ्री हो चुकी है, मतलब कि इसमें अब कोई यहाँ पे फ्रॉड मिस्टेक नहीं है। ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है कौन, ऑडिट, ठीक है। इसके बाद कहता है रिपोर्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट जैसे ही हम चेक कर लेते हैं कि sir free from material misstatement है, तो हम इस पर रिपोर्ट करते हैं कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई मिस्टेक हुई थी, अगर हुई थी तो लिखिए ताकि यूज़र्स इसे पढ़ पाए, ठीक है। अगर नहीं हुई थी तो ये भी लिखिए कि एकदम करेक्ट है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं आई, ताकि यूज़र्स ही इसे देख पाए, ठीक है। बेसिकली ये यूज़र्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और to communicate as required by S A, S A का मतलब स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग। तो स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग के प्रोविजन के हिसाब से फिर आपको यहाँ पे चेक कर लेना है कि क्या ऑडिटिंग इस तरीके से कंप्लीट हो चुका है, कम्युनिकेट कर दीजिए, ठीक है। तो चार पॉइंट है। सबसे पहले रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करिए, उसके बाद ये देखिए इंश्योर करिए कि financial statement free from material misstatement है। थर्ड पॉइंट कहता है कि उसके बाद आप रिपोर्ट कर दीजिए कि कैसा रहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और जैसे ही ये सारी चीज़ें हो जाती है कम्युनिकेट कर दीजिए as required by S L, ठीक है। इसके बाद एनालिसिस पॉइंट दे रखा है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस किया, वही सारे पॉइंट है कि सर रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करता है, ऑलवेज ध्यान रखिए ऑडिट एब्सोल्यूट एश्योरेंस कभी नहीं प्रोवाइड करेगा। और इस पर क्वेश्चन आते हैं कि एब्सोल्यूट क्या एश्योरेंस प्रोवाइड करता है audit, answer is no. Absolute आपका जो एश्योरेंस है वो प्रोवाइड नहीं करता, रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो बेसिकली रीजनेबल एश्योरेंस का मतलब यहाँ पे किस तरीके से होता है, तो sir high level of assurance, मतलब कि जैसे कि मैंने कहा सर 99% तो surety, high level of assurance तो प्रोवाइड करेगा, लेकिन ध्यान रहे सर नॉट कंप्लीट एश्योरेंस, ठीक है। एकदम से आप कहेंगे 100% तो 100% नहीं, आप हाई लेवल ऑफ एश्योरेंस मान के चल सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसकी कुछ लिमिटेशंस होती है, लिमिटेशन भी हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ी थी। इस लिमिटेशन के कारण जो है ऑडिटर क्या करता है सर, रीजनेबल एश्योरेंस देता है, एब्सोल्यूट नहीं दे सकता। इसकी क्या क्या लिमिटेशन है ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं अपने लास्ट लेक्चर में, फिर से एक बार रिवाइज करेंगे, ठीक है। इसके बाद मटेरियल मिसस्टेटमेंट का मतलब मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, फ्रॉड, मिस्टेक, एरर वगैरह ये सारी चीज़ें, इसे हम कहते हैं मटेरियल मिसस्टेटमेंट।
ठीक है। इसके बाद ऑब्टेन रीजनेबल एश्योरेंस, इसके बारे में मैं बता चुका हूँ कि सर ये फ्री फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, ऐसा ऑडिटर ओपिनियन देता है कि हाँ जी ये बिल्कुल सही है। अब आपने यहाँ पे आ, अपने जो डिसीजन है वो आप ले सकते हैं। इवन यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ है जो आपको दिखाई दी तो आप रिपोर्ट भी करते हैं, ठीक है, रिपोर्ट भी करते हैं आप एज़ पर यहाँ पे रिक्वायरमेंट। ये सारी चीज़ें होती है यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के बाद। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है scope of audit, what it includes, ठीक है। स्कोप ऑफ ऑडिट में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती है, तो सबसे पहले कहता है कि scope refer to range और रीच ऑफ समथिंग। स्कोप का मतलब होता है कि रेंज कितना है ऑडिट का, यहाँ पे क्या क्या चीज़ कितने कितने दायरे तक ऑडिट कवर करता है, कौन कौन से पॉइंट को ऑडिट कवर करता है अपने अंदर। तो कहता है कि purpose of audit is to enhance the degree of confidence in intended users, ठीक है, यूजर्स के कॉन्फिडेंस को इंक्रीज करना ये ऑडिट का काम है, जो कि ऑलरेडी अभी अभी मैंने आपको बता दिया है लास्ट अपने पॉइंट्स के अंदर, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यूजर्स के कॉन्फिडेंस को इंक्रीज करना है, इसीलिए ऑडिट होता है कि ताकि वो अपने डिसीजंस ले पाए। यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है कहता है कि मे बी शेयर होल्डर्स हो सकते हैं, अपने एम्प्लॉय हो सकते हैं, कस्टमर्स हो सकते हैं, गवर्नमेंट्स हो सकते हैं and regulatory authority and banker ETC हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन-कौन हो सकते हैं, तो मैंने कहा था सर बाद में पढ़ना है, तो यही वो पॉइंट है। कहता है कि शेयर होल्डर्स हो सकते हैं, एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, कस्टमर्स हो सकते हैं, गवर्नमेंट हो सकते हैं, रेगुलेटरी अथॉरिटी, बैंकर ईटीसी, ठीक है। Enhancing of degree of confidence is achieve by the expression of an opinion by the auditor. जैसे ही ऑडिटर इस चीज़ को एक्सप्रेस करेगा कि हाँ जी अब ठीक है, हमने ऑडिटिंग कंप्लीट कर दिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, फ्री फ्रॉम मटेरियल में स्टेटमेंट है, ऐसा ओपिनियन देगा, तो इससे क्या होगा सर, इसके बाद यूज़र्स जो है अपना अच्छे से जो डिसीज़न होता है वो ले पाएंगे, क्योंकि इनको एज़ पर श्योरिटी मिल जाती है कि हाँ जी इसमें सब कुछ सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन ध्यान रहे हमें ये भूलना नहीं है कि जो ऑडिटर ओपिनियन देगा वो एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं देगा, रीजनेबल एश्योरेंस देगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे कहता है कि जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो प्रिपेयर होने चाहिए कैसे sir, as per F R F. F R F का फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के हिसाब से ही आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर होने चाहिए। जैसे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसी तरीके से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क है। इसका मतलब क्या होता है अगर अच्छे से पढ़े तो कहता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क मीन्स, मतलब ये होता है मीन्स, कहता है कि framework adopted in the presentation and preparation of the financial statement that is applicable in a view of the nature of audit, of entity and objective of the financial statement और that is required by law and regulation. मतलब कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रेजेंट कैसे करना है, प्रिपेयर प्रिपेयर कैसे करना है। अगर ये सारे रूल की बात करें तो ये रूल है financial reporting framework. Basically financial reporting framework आपको ये बताता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आपको प्रिपेयर प्रेजेंट कैसे करना है, ठीक है, प्रिपेयर और प्रेजेंट कैसे करना है, ये चीज़ आपकी होती है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। बेसिकली ये रूल है और कुछ नहीं, ठीक है, रूल है आपके पास में। इसके बाद यहाँ पे बात करें यहाँ पे स्कोप ऑफ ऑडिट की, ये नॉर्मल हमने डिस्कशन करा। अब स्कोप ऑफ ऑडिट की बात करें कि ऑडिट के अंदर क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड होती है, तो सबसे पहले ध्यान रहे सर यहाँ पे कवरेज होता है all aspect of the entity, जितने भी एस्पेक्ट होते हैं एंटिटी के, मतलब कि एंटिटी के जितने भी वर्क रेंज है, ठीक है, एंटिटी जितने लेवल पे वर्क कर रही है वो सारा का सारा वर्क जो है वो ऑडिट के अंदर इंक्लूड होगा, ठीक है। जितने भी ट्रांजैक्शन है, जितनी भी एंट्रीज है, जितने भी आपके बुक्स ऑफ अकाउंट आपके पास में है, ये सारी एंट्रीज जो है वो उसे कवर करेगा ऑडिट। इसके बाद कहता है reliability and sufficiency of the financial information. कहता है audit should be, auditor should be reasonably satisfied that information contained in underlying accounting record and all other source data. All other source data मतलब कि आपके पास में जितने भी रिकॉर्डिंग है, ठीक है, अकाउंटिंग रिकॉर्डिंग, तो अकाउंटिंग, अकाउंटिंग रिकॉर्डिंग है उससे रिलेटेड जो सबूत है, बिल्स है, वाउचर है, डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है वो रिलायबल है, सफिशिएंट है, ये एश्योरिटी होनी चाहिए किसके पास सर, ऑडिटर के पास, ठीक है। ऑडिटर ये इंश्योर करेगा, ठीक है, ऑडिटर ये एश्योर करेगा कि ये क्या सही चीज़ें हैं या फिर नहीं, as per applicable F R F है या नहीं, एज पर ऐसे आपके स्टैंडर्ड ऑन अकाउंटिंग के हिसाब से प्रिपेयर हुआ है या फिर नहीं। ये सारी चीज़ें चेक करने का काम किसका है सर, ऑडिटर का। और ऑडिटर उसके बाद रिपोर्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट करता है, ठीक है, जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो उसके बाद ये सारी चीज़ें देखने के बाद जो है ऑडिटर क्या करेगा सर, ऑडिटर अपना एक्सप्रेस करेगा ओपिनियन, ठीक है। Auditor makes the judgement on reliability and sufficiency of the financial information by making a study and assessment of the accounting system, system and internal control and by carrying out appropriate test, inquiries and procedures, ठीक है। तो यहाँ पे सीधी सी बात है कि अगर ऑडिटर को अपना वर्क स्टार्ट करना है तो सबसे पहले तो यही देखना पड़ेगा कि वो जिस पे वर्क कर रहा है, मतलब कि फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, क्या फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन सही है या फिर नहीं, क्या वो रिलायबल है, क्या सफिशिएंट है या फिर नहीं। सफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, रिलायबिलिटी का मतलब क्या होता है। देखिए रिलायबिलिटी का मतलब होता है कि क्या ये फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो हमें दी गई है, ऑडिटर को जो दी गई है, मैनेजमेंट देगा इन्फॉर्मेशन, उसी के बेस पे ये ऑडिटर चेक करेगा। तो ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है क्या वो सही है या फिर नहीं, उसका मतलब है रिलायबिलिटी।
और सफिशिएंसी का मतलब होता है कि जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है हमें, क्या वो पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन है या फिर इसमें से कोई ऐसी चीज़ है जो छुपाई गई है, ठीक है, जो चीज़ छुपाई गई है। तो रिलायबल एंड सफिशिएंसी के बारे में ऑडिटर को सबसे पहले कंफर्म जजमेंट लेना पड़ेगा और जजमेंट लेने के बाद ही ये सारी चीज़ें अपना ओपिनियन दे पाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ऑडिटर एंश्योर करता है, नॉर्मल इंक्वायरी के द्वारा टेस्ट वगैरह करता है, ठीक है, पूछताछ करता है नॉर्मल, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे जो है ऑडिटर नहीं कर सकता, क्योंकि ऑडिटर को यहाँ पे कोई एक्सपर्ट माना नहीं गया। ऑडिटर अपने लेवल पे छोटी मोटी पूछताछ करे, छोटी मोटी चीज़ें पूछे, वो ठीक है, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता, सॉरी इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता। छोटी मोटी इंक्वायरी करना चाहते हैं आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन का मतलब होता है एकदम से आपको सीआईडी बन जाना है, ठीक है, ऐसे फिर प्रद्युमन, और इस तरीके से वर्क करना है, तो ये आपके लेवल में नहीं आता, ये आपके स्कोप के अंदर नहीं आता ऑडिटर के। ऑडिटर इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता, ठीक है, तो इन्वेस्टिगेशन का परमिशन आपको नहीं मिलता ऑडिटर एज एन ऑडिटर, ठीक है। आप नॉर्मल इंक्वायरी कर सकते हैं, नॉर्मल टेस्ट वगैरह कर सकते हैं, प्रोसीजर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। इसीलिए यहाँ पे वर्ड होता है कि सर जो ऑडिटर है वो एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे सकता, क्योंकि इसकी लिमिटेशन ये मेन होती है कि जो ऑडिटर है वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन का मतलब होता है आप डिटेल यहाँ पे पूछताछ करेंगे, ठीक है, सबूत इकट्ठा करेंगे, ये सारी चीज़ें, तो डिटेल इन्वेस्टिगेशन आप नहीं कर सकते। इसी कारण से ऑडिटर यहाँ पे ये कहता है कि जिसने भी मैंने चीज़ें देखी है उस तरीके से तो सब कुछ सही है, इसलिए यहाँ पे रिजनेबल एश्योरेंस दिया जाता है, ठीक है, रिजनेबल एश्योरेंस। इसके बाद यहाँ पे कहता है proper disclosure of financial information. तो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन से चीज़ें रिलेटेड चीज़ें भी ऑडिट के अंदर कवर होती है, ठीक है। दो पॉइंट हमने पढ़े कि ऑडिट के अंदर क्या क्या कवर होता है, तो एंटिटी के हर एक एस्पेक्ट को कवर किया गया। ओबियसली वो तो होगा ही होगा, क्योंकि वो सारी चीज़ों से ही हमारा क्या प्रिपेयर होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। सारे ट्रांजेक्शन मिलके फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेंगे और उसका हमें ऑडिट करना है, तो वो तो ऑब्वियसली होगा ही होगा। इसके बाद हमने देखा कि सर सारी की सारी जो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन है वो रिलायबल है, सफिशिएंसी नहीं है या है, ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती है ऑडिट के अंदर। ऑडिट का काम ही ये होता है। तो ऑडिट अगर ऑडिटर आया है ऑडिट करने, तो सबसे पहले ये देखेगा कि सर एंटिटी के ऑल एस्पेक्ट कवर है या फिर नहीं, क्योंकि ये मेरे को, मेरे स्कोप के अंदर आता है एज एन ऑडिटर। इसके बाद सेकंड चीज़ देखेगा इन्फॉर्मेशन जो है वो सफिशिएंट है या फिर नहीं, रिलेबल है नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये मेरे स्कोप के अंदर आता है, ऑडिट के स्कोप के अंदर आता है, ऑडिटर के स्कोप के अंदर आता है। और थर्ड पॉइंट ये देखेगा कि सर फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रॉपरली डिस्क्लोज की गई है नहीं, ठीक है। प्रॉपरली डिस्क्लोज करना मतलब सर, मतलब एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने प्रिपेयर करा है या फिर नहीं, उसे disclose as per accounting standard किया है या फिर नहीं, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो क्या था, प्रॉपरली डिस्क्लोज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आपने एप्लीकेबल जो रिक्वायरमेंट रेगुलेशन होती है स्टेच्यूटरी, उसके हिसाब से ये सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट किया है या फिर नहीं, आपने सारे लॉ एंड रेगुलेशन को फॉलो किया है या फिर नहीं, ठीक है। और अगर हमने सारे ट्रांजेक्शन करे हैं तो उसे प्रॉपरली समराइज करके इवेंट को रिकॉर्ड करके एज पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जजमेंट जो हम यहाँ पे प्रॉपरली लेते हैं उस तरीके से क्या प्रिपेयर हुआ है या फिर नहीं, ठीक है। इसके बाद मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है, ये वापस से रिपीट हुआ है पॉइंट कि मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल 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 होता है preparation and presentation of the financial statement, क्योंकि पहली जो रिक्वायरमेंट होती है, पहली लाइबिलिटी होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड, वो मैनेजमेंट की होती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे छोटा सा एक एग्जांपल दे रखा है, एग्जांपल आप खुद से पढ़ लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है, ठीक है। बेसिकली आपको सिंपली इतना याद रखना है कि पहली लाइबिलिटी कितनी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है सर, मैनेजमेंट की, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट कहता है कि एफ आर एफ जो, sorry F S financial statement, financial statement of the entity जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं वो कौन से डेटा के बेस पे होना चाहिए सर, यहाँ पे हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के बेसिस पे ये प्रिपेयर होना चाहिए। अब यहाँ पे वर्ड आता है कि सर हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, तो हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का मतलब होता है information express in financial term in relation to particular entity derive preliminary from that entity's accounting system about economic event occurring in past time period or about economic condition or circumstances at the point in the time in the past, ठीक है। कहता है कि हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का मतलब होता है यहाँ पे जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हमारे पास में है, एक्सप्रेस की गई है, क्या वो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो आपने एंटिटी ने अकाउंटिंग सिस्टम जो एडॉप्ट किया है क्या उसके हिसाब से ही डिराइव हुई है। इवन यहाँ पे जो इकोनॉमिक इवेंट अकर होते हैं पास्ट टाइम के हिसाब से, डिमांड सप्लाई ये वगैरह चीज़ें, क्या उसके हिसाब से ही आप यहाँ पे ट्रांजेक्शन कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे परचेज और सेल जो है वो एक हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन है, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन। कहता है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। यहाँ पे हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यहाँ पे नहीं छपा है, इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिख दीजिएगा हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, ठीक है। कि सेल और परचेज जो है वो क्या है सर, सेल और परचेज जो है उसे रिकॉर्ड करना फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, ये बेसिकली क्या है, एक फाइनेंस आपको जो है कह सकते हैं कि हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है, ठीक है। ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। इसके बाद यहाँ पे कहता है scope of audit, what it does not include. अभी हमने पढ़ा कि सर इसमें क्या इंक्लूड होता है, अब यहाँ पे पढ़ते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड नहीं होती। तो बड़ी सिंपल तीन चार पॉइंट ही है। सबसे पहले कहता है कि आपके पास में auditor is not expect to perform duty outside of his competence. अगर इसके कॉम्पिटेंस के बाहर की कोई चीज़ है तो उसे यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दे रखा है, एग्जाम्पल आप यहाँ पे पढ़ेंगे। एग्जाम्पल कहता है कि फिजिकल कंडीशन, ऑफ सर्टेन असेट्स यहाँ पे कहता है लाइक that और सोफिस्टिकेटेड मशीन, जो कुछ ऐसी मशीनरीज है, कुछ यहाँ पे प्रोडक्ट है जो मैनेजमेंट ने छुपा दी है, मतलब कि मैनेजमेंट ने इसके बारे में ऑडिटर को कोई खबर होने ही नहीं दी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में क्या होती है सर, ये चीज़ आपके पास में इसके बारे में हमें कोई पता नहीं है, ऑब्वियसली ऑडिटर को कोई पता नहीं है, तो इसके बारे में कोई ओपिनियन तो दे नहीं पाएगा क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि ये चीज़ है या फिर नहीं, क्योंकि अगर मैनेजमेंट से पूछा होगा तो मैनेजमेंट ने इसे क्या कर दिया है, छुपा दिया है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर कोई चीज़ छुपा दी गई है तो ऑडिटर को इसे ढूंढना है, कंपलसरी ढूंढना है, ऐसा कोई यहाँ पे नहीं, क्योंकि मैनेजमेंट अगर इसे चीज़ों को छुपा रहा है तो मैनेजमेंट कौन है सर, यहाँ पे बेसिकली ओनर है। अगर इसे छुपा रहा है तो हम कितनी भी कोशिश कर ले, यहाँ पे हाईली चांसेस यही होता है कि हम इसे ढूंढ नहीं पाएंगे, क्योंकि कौन सी चीज़ कहाँ पे क्या कैसे हो रही, काम कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें किसकी है सर, यहाँ पे ये सारी चीज़ें कहाँ से डिसाइड होती है, सारी चीज़ें आपके पास में कहता है मैनेजमेंट के द्वारा डिसाइड होती है। तो हम यहाँ पे एज एन ऑडिटर यहाँ पे सारी चीज़ों को फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है कि आप कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे कहा गया है कि सर आपके पास में जो परफॉर्मेंस ड्यूटी होती है उससे बाहर जाके आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, आप एक रिजनेबल एश्योरेंस दे दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कहता है कि ऑडिटर जो है वो कोई एक्सपर्ट भी नहीं है, ठीक है। ऑडिटर जो है वो कोई एक्सपर्ट नहीं है कि यहाँ पे आपके पास में आ, सारी चीज़ों को, डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से देखेगा, क्या चीज़ सही है क्या चीज़ नहीं है, ठीक है। हाँ, नॉर्मल जो आपकी कंपिटेंस में आती है ये चीज़ तो आपको कंपलसरी देखना ही पड़ेगा, अगर यहाँ पे गलत हुआ तो आप लाइबल रहेंगे, लेकिन ऐसी कोई चीज़ जो आपके कंपिटेंस के अंदर नहीं आती, ठीक है, आपके कंपिटेंस के अंदर नहीं आती। फॉर एग्जांपल मैनेजमेंट की कोई ऑन पॉलिसी है, साइन वगैरह करना, ये सारी चीज़ें, तो ऑन पॉलिसी है मतलब कि इससे रिलेटेड यहाँ पे कोई नॉर्मल पॉइंट नहीं है, इनकी ऑन पॉलिसी है और जिसे ऑडिटर को नहीं बताया गया और डॉक्यूमेंट में वो चीज़ मिसिंग वगैरह है तो उसमें ऑडिटर की कोई गलती नहीं है, क्योंकि कोई ऑडिटर एक्सपर्ट नहीं है, ठीक है, इस चीज़ के रिलेटेड। ये तो अपने सारे अकाउंटिंग फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को चेक करेगा, ठीक है। इसके बाद ऑडिटिंग, ऑडिटिंग जो है वो कोई ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन नहीं है, ठीक है, ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन नहीं है और ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे मेन रीज़न होता है कि आप यहाँ पे रिजनेबल एश्योरेंस देते हैं, क्योंकि आपको इन डेप्थ इन्वेस्टिगेशन करने का यहाँ पे कोई काम नहीं होता। आप नॉर्मल इंक्वायरी करिए, टेस्ट करिए और काम ख़त्म करिए। इसका मतलब यहाँ पे एक एग्जांपल क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्टली इस एग्जांपल पे आया है, कहता है कि कहीं पे कोई फ्रॉड हो रहा है और जिसे यहाँ पे मैनेजमेंट भी इसमें अंदर इंक्लूडेड है और इसे छुपा दिया गया है, सस्पेक्ट यहाँ पे है, ठीक है, और इसे छिपा दिया गया है और यहाँ पे कहता है कि इसके बाद फ्रॉड पकड़ा गया तो मैनेजमेंट का कहना है कि ये सारी लाइबिलिटी ऑडिटर की है। तो क्या ये सही है? तो आंसर इज़ नो। ऐसा कोई फ्रॉड है जो यहाँ पे छुपा दिया गया है तो यहाँ पे मैं ऑडिटर की यहाँ पे कोई लाइबिलिटी नहीं होती, क्योंकि ऑडिटर ने अपने लेवल पे सारा काम किया है। फ्रॉड एक सोफिस्टिकेटेड एक्ट होता है, ठीक है। फ्रॉड के बारे में आपके पास में चैप्टर में आगे चलते डेफिनेशन वगैरह पढ़ेंगे। तो बेसिकली फ्रॉड एक सोची समझी साजिश होती है, सोफिस्टिकेटेड एक्ट होता है कि यहाँ पे हम जो है कितनी भी कोशिश करें इसे पकड़ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, और इसे पकड़ना है तो हमें डिटेल इन्वेस्टिगेशन करना पड़ता है, जो डिटेल इन्वेस्टिगेशन का मौका एज एन ऑडिटर आपको नहीं मिलता। आपको सिंपली नॉर्मल इंक्वायरी टेस्ट वगैरह करना है, आपको बिल्कुल भी ये ज़रूरी नहीं है कि आप एकदम से फ्रॉड वगैरह को डिटेल यहाँ पे एग्जामिनेशन करिए, क्रिटिकल एग्जामिनेशन करके इन्वेस्टिगेशन करके आप फ्रॉड को पकड़े, ऐसा यहाँ पे आपके कॉम्पिटेंस में नहीं आता, ठीक है। ये सारी चीज़ें पढ़ी थी। इसके बाद हमने यहाँ पे कुछ अंडरस्टैंडिंग भी ली थी, ठीक है। ये अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे ली थी टोटल टेस्ट योर नॉलेज के बारे में, तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर रखी है, फिर से आप एक बार इसे रीड कर सकते हैं। अच्छा, आई थिंक लास्ट लेक्चर में अंडरस्टैंडिंग हमारी बाकी थी, यहीं से आई थिंक बाकी था हमारा। एक बार हम इसे अंडरस्टैंडिंग को चलिए लास्ट लेक्चर में देखा हो ना देखा हो, एक बार हम इसे देख लेते हैं। कहता है कि लालजी भाई has a purchase shares of the company listed NSE। कोई लिस्टेड कंपनी है, इनके शेयर्स परचेज कर रखे हैं लालजी भाई ने। Audited financial statement of the company provide picture of the healthy financial performance having robust turnover and low debt and good profit. तो यहाँ पे कहता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो इनका है वो शो कर रहा है कि ये कंपनी की जो कंडीशन है वो हेल्दी है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। वन लो डेप्थ है और प्रॉफिट भी अच्छा खासा है। कहता है अबो इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे ही इज़ एब्सोल्युटली सेटिस्फाई, या वर्ड क्या लिखा है, absolutely satisfy that money invested by him, इन्होंने जो मनी इन्वेस्ट करी है कंपनी के अंदर वो एकदम सेफ रहेगी, इसमें कोई चांसेस नहीं है फ्रॉड होने के। ये लालजी भाई ने सोच लिया। कहता है कि do audited result and audit report जो है कंपनी की, जो ऑडिटर देता है, तो क्या ये आपको ये एश्योरेंस प्रोवाइड कर पा रहा है, मतलब कि ये एब्सोल्युटली सेटिस्फाई हो गए तो क्या एज पर आपके नॉलेज के हिसाब से क्या ये सही है? लाइक लालजी भाई is thinking of the Lalji भाई इज़ करेक्ट, क्या ये सोच रहे हैं कि हम अब बस हम यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को हमने देख लिया, स्टेटमेंट को देख लिया, वो कह रहा है कि बिल्कुल सब कुछ सही है, तो एब्सोल्युटली ये सेटिस्फाई हो गए, क्या ये सही चीज़ है? आंसर इज़ नो.
मैंने अभी अभी कहा था कि सर यहाँ पे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है आपका जो है, ठीक है, जो ऑडिट कराएगा ऑडिटर, ठीक है, तो ऑडिटर ऑडिट करने के बाद आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में रीजनेबल एश्योरेंस देगा, एब्सोल्यूट कभी भी नहीं देता, ठीक है, क्योंकि डिटेल इन्वेस्टिगेशन वगैरह करना इनके कॉम्पिटेंस में नहीं होता। तो यहाँ पे रीजनेबल एश्योरेंस आपको मिलता है, ना कि आपको एब्सोल्यूट। तो यहाँ पे जो लालजी भाई ये सोच रहे ये उनकी थिंकिंग गलत है, ठीक है। और वही चीज़ यहाँ पे कहता है कि ऑडिट जो है वो ओनली रीजनेबल एश्योरेंस आपको प्रोवाइड करता है। आप यहाँ पे ये कहेंगे कि सर एब्सोल्यूट रीजनेबल, हमें एब्सोल्यूट एश्योरेंस प्रोवाइड होगा रीजनेबल की जगह, तो ये गलत है, ठीक है। इसके बाद टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग नंबर टू कहता है कि गुड्स गुड डीड लिमिटेड करके कोई कंपनी है, अपना बिजनेस चला रही है, ठीक है। इसका काम है कि रिसाइकल करना वेस्ट वगैरह को, ठीक है, और इनका यही काम होता है। कहता है कि during the course of audit, कहता है जोहा एंड जोहा कोई फर्म है ऑडिटर की, ठीक है, ये ऑब्जर्व करते हैं कंपनी के अंदर। कहता है कि यहाँ पे कोई सेंट्रल ब्रांच के हिसाब से, सेंट्रल ब्रांच के हिसाब से यहाँ पे कोई नोटिस रिसीव हुई है, किस चीज़ की सर नोटिस नोटिस रिसीव हुई है not following certain economical regulation, ठीक है, एनवायरमेंटल आपके पास में इकोनॉमिकल जो कुछ रेगुलेशन रूल्स एंड रेगुलेशन होगी, तो यहाँ पे कहता है कि फॉलो नहीं की है कंपनी ने, और इससे रिलेटेड यहाँ पे कोई नोटिस आपको रिसीव हुई है। तो कहता है company is yet to reply to the notice. कहता है ऑडिटर ने क्या किया, इसे पॉइंट आउट कर लिया है अपने अकाउंट्स के अंदर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, कि यहाँ पे ऐसी कोई हमें नोटिस रिसीव हुई है, ये सारी चीज़ें जो है हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिख ली है, ठीक है। अब यहाँ पे कंपनी का ये कहना है कि जो ऑडिटर ने काम किया है वो बियॉन्ड द स्कोप जाके किया है, मतलब कि ये चीज़ नहीं बतानी चाहिए थी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, ऑडिटर ने अपने स्कोप के बाहर जाके ये चीज़ को भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज कर दी है। तो क्या ये सही है? आंसर इज़ नो। कंपनी का कहना गलत है, क्योंकि अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड अगर ऐसी कोई चीज़ है, ठीक है, जो यूज़र को पता चलनी चाहिए और नॉर्मल पॉइंट है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड पॉइंट है, तो आपको प्रॉपरली डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा। तो अगर यहाँ पे कहता है कि सर नोटिस रिसीव हुई है, ये आपका बिजनेस का है काम और बिजनेस से रिलेटेड ये नोटिस रिसीव हुई है, अगर ये नोटिस के बारे में यूज़र को पता चले तो वो प्रॉपर डिसीजन ले सकते हैं, और ये आपका डिस्क्लोज करना एक लाइबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑडिटर की, ठीक है। तो ऑडिटर ने कोई बियॉन्ड द स्कोप जाके काम नहीं किया है, इनका काम ही होता है कि प्रॉपर डिस्क्लोज किया जाए फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो कंपनी का कहना है वो गलत है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर डिस्क्लोजर ज़रूरी होता है। इसके बाद कहता है कि a huge fire cracker sorry a huge fire broke out in Noida plant, ठीक है, के टी लिमिटेड करके हमारी यहाँ पे कोई कंपनी है, उसमें यहाँ पे फायर अकर हो चुका है। प्लांट असेट जो है कंप्राइजिंग बिल्डिंग है, मशीनरीज है, इन्वेंट्री है, सारी चीज़ें जो है वो इंश्योर करे गए थे, जल गई, ठीक है, उसका हमने इंश्योरेंस यहाँ पे ले रखा था, कहता है इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा। Apart from insurance surveyor who was deputed for assessing loss and कहता है कि ये एक काम कर रहे हैं, ये अपॉइंट कर रहे हैं एक सीए को वैल्यूएशन के लिए, ठीक है, और किस चीज़ के लिए सर, बुक्स ऑफ वैल्यूएशन आपको क्या करना है, ये सीए क्या करेगा, ये वैल्यूएशन करेगा किस चीज़ का सर, यहाँ पे ये वैल्यूएशन करेगा यहाँ पे books of account and financial record का, ठीक है। तो बेसिकली सीए को अपॉइंट क्यों करा गया है, एक स्पेसिफिक वर्क के लिए। इनका वर्क क्या रहेगा, ये बुक्स ऑफ अकाउंट और फाइनेंशियल रिकॉर्ड को वैल्यू करेगा, ठीक है, वैल्यूएशन करेगा इस चीज़ की। एक कहता है कि and circumstances surrounding the loss, कहता है he was also request to submit the earlier report, would the report by CA in nature of audit report. क्या यहाँ पे जो रिपोर्ट आप सीए ने यहाँ पे डिमांड करी है सबमिट के लिए, ठीक है, तो क्या ये नेचर ऑफ ऑडिट रिपोर्ट मतलब कि क्या ये ऑडिटिंग का ही वर्क है, हम ये कह सकते हैं क्या? तो देखिए सिंपल मतलब इसका समझिए कि ऑडिट यहाँ पे जो सीए है इनकी अपॉइंटमेंट हुई क्यों है, इनकी अपॉइंटमेंट इसलिए की गई है कि आप सिंपली ये हमें वैल्यूएशन करके दिखाइए, सिंपली हमें इतना वैल्यूएशन करके दिखाइए कि हमारे पास में एसेट वगैरह कितनी थी जितनी जल गई, लाइबिलिटी वगैरह कितनी थी जो हमारे पास में थी, ठीक है। ये चीज़ जानना है किसको सर, इन, इंश्योरेंस कंपनी को, ताकि वो इंश्योरेंस के बारे में पता लगा पाए और इसका अमाउंट पे कर पाए। तो सीए का काम कितना है सर, बुक्स ऑफ अकाउंट और फाइनेंशियल रिकॉर्ड को यहाँ पे वैल्यू करना, इसके अलावा यहाँ पे कोई चीज़ इसको नहीं करनी। तो सीए क्या कर रहा है सर, प्रीवियस ईयर के कुछ यहाँ पे, यहाँ पे कहता है कि रिक्वेस्ट कर रहा है अर्लियर रिपोर्ट, सॉरी तो अर्लियर पहले की जो रिपोर्ट दी गई थी दूसरे ऑडिटर ने, सीए ने, ये रिपोर्ट मांगी जा रही है। रिपोर्ट का क्या काम है, रिपोर्ट का कोई काम नहीं, क्योंकि आपका काम क्या है यहाँ पे, आपका काम सिंपली यहाँ पे दिया गया है, आपको यहाँ पे अर्लियर रिपोर्ट वगैरह चेक नहीं करना, आपको सिंपली एक स्पेसिफिक वर्क दिया गया है कि आप अकाउंट को वैल्यू करिए बस, ठीक है, कि ताकि हमें असेट वगैरह के बारे में पता चल जाए। तो कहता है अपॉइंटमेंट ऑफ सीए जो है वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के लिए है। ऑब्जेक्टिव यहाँ पे अपॉइंटमेंट किस लिए है, सिर्फ और सिर्फ बुक्स ऑफ अकाउंट और फाइनेंशियल रिकॉर्ड को वैल्यूएशन करना है बस, ठीक है। तो बेसिकली आप अर्लियर यहाँ पे रिपोर्ट्स मांग रहे हैं तो ये रिपोर्ट जो है वो आपका आउट ऑफ द स्कोप हो जाएगा, मतलब कि आप रिटेल इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं जो कि आपको अलाउेबल नहीं होता, ठीक है। तो वो चीज़ आपके पास में यहाँ पे लिखी गई है। ये टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग करके तीन पॉइंट थे जो हमने कवर किए। इसके बाद inherent limitation of the audit करके पॉइंट है।
कुछ इनहेरेंट लिमिटेशंस होती है आपके पास में, ठीक है, जिसकी वजह से ऑडिट जो है वो आपके पास रीजनेबल एश्योरेंस देता है, एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे सकता, ठीक है। इसमें पहले यहाँ पे लिमिटेशन आती है नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ठीक है, नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। इसके बाद सेकंड पॉइंट आता है nature of audit procedure. Third point आता है कि ये इन्वेस्टिगेशन नहीं करता, नॉर्मल इंक्वायरी करता है, ठीक है। तो इन्वेस्टिगेशन इन नेचर नहीं है, ये आपकी लिमिटेशन के अंदर आ जाएगा, जो हमने ऑलरेडी पढ़ा वही पॉइंट वापस से रिपीट हो रहा है, क्योंकि बेसिकली ये मेन आपका यहाँ पे लिमिटेशन है, इन्वेस्टिगेशन नहीं है ऑडिट, ये पॉइंट आपका मेन लिमिटेशन है। इसके बाद कहता है कि टाइमलीनेस एंड कॉस्टली, ठीक है, और फ्यूचर इवेंट, ये कुछ पॉइंट है जो आपके लिमिटेशन के अंदर आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले नॉर्मल इन्फॉर्मेशन की इनहेरेंट लिमिटेशन क्यों है ऑडिट का, तो कहता है कि ऑडिट जो है, ऑडिटिंग करना, ऑडिटिंग करने से ऑडिटर जो है वो रीजनेबल एश्योरेंस देगा। इस रीजनेबल एश्योरेंस का मतलब ऑलवेज ध्यान रखिए कि auditor is not expected to और can not reduce the risk to zero. Risk zero कभी नहीं कर पाएगा क्योंकि यहाँ पे ऑडिटर रीजनेबल एश्योरेंस देता है, ठीक है, एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं देता। एब्सोल्यूट का मतलब ज़ीरो परसेंट रिस्क, एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है हंड्रेड परसेंट श्योरिटी, और रीजनेबल का मतलब क्या होता है हंड्रेड परसेंट से कम, for example ninety nine percent, for example ninety eight percent, ठीक है। तो ये श्योरिटी यहाँ पे आपको रीजनेबल मिलती है, मतलब कि आपका रिस्क ज़ीरो कभी नहीं हो पाएगा, ठीक है। और रिस्क ज़ीरो क्यों नहीं हो पाएगा, बिकॉज ऑफ इनहेरेंट लिमिटेशन. और इनहेरेंट लिमिटेशन कौन कौन सी है, तो सबसे पहले कहता है नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। कहता है कि यहाँ पे बेसिकली हम जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है वो इंफॉर्मेशन के बेस पे बनता है, और वो इंफॉर्मेशन में जो है जजमेंट इन्वॉल्व होता है मैनेजमेंट का, ठीक है। मैनेजमेंट के सारे जजमेंट इन्वॉल्व होते हैं, मैनेजमेंट यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि इसका क्या भरोसा, मैनेजमेंट ने क्या सही सही इन्फॉर्मेशन दी हो ना दी हो, ठीक है। तो बेसिकली मैनेजमेंट अगर कोई इन्फॉर्मेशन को छुपा रहा है तो उस इन्फॉर्मेशन से बना हुआ हमारा ऑडिटिंग क्या सही होगा, आंसर इज़ नो. अगर मैनेजमेंट खुद गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है तो उससे रिलेटेड ऑडिट भी गलत होगा, तो कहीं ना कहीं इसका रिस्क रहता है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ठीक है। सेकंड कहता है नेचर ऑफ ऑडिट प्रोसीजर। कहता है ऑडिट प्रोसीजर में भी यहाँ पे कुछ लिमिटेशंस होती है। क्या लिमिटेशंस होती है, कहता है कि there are practical and legal limitation on the auditor's ability to obtain audit evidence. Audit evidence obtain करने के लिए भी यहाँ पे कुछ लिमिटेशंस होती है। फॉर एग्जांपल मैनेजमेंट ने यहाँ पे एक प्राइवेट मीटिंग यहाँ पे अपॉइंट करके अपने सारे एम्प्लॉयज़ को बता दिया है कि अगर ऑडिटर आया और हमसे यहाँ पे इससे रिलेटेड या फिर स्टॉक से रिलेटेड, फॉर एग्जांपल स्टॉक से रिलेटेड, इन्वेंट्री से रिलेटेड ये अगर इन्फॉर्मेशन पूछे तो आपको सिंपली क्या करना है, मना कर देना है, ठीक है, कि ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं करके, मतलब कि इन्फॉर्मेशन को छुपा देना है, फ्रॉड करना है। तो बेसिकली अगर यहाँ पे फ्रॉड हो रहा है, मैनेजमेंट खुद यहाँ पे इन्वॉल्व है, ठीक है, तो क्या वो चीज़ आप यहाँ पे इसका एविडेंस को यहाँ पे ऑब्टेन कर पाएंगे? आंसर इज़ नो. कोई स्टॉक से रिलेटेड कोई एविडेंस आप ऑब्टेन करना चाहते हो और मैनेजमेंट इसे छुपाना चाहता है, फ्रॉड करना चाहता है, तो ऑब्वियसली वो चीज़ आपके पास में नहीं मिलेगी क्योंकि मैनेजमेंट खुद यहाँ पे इन्वॉल्व है, ठीक है। मैनेजमेंट हो सकता है, इसके कोई एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, ठीक है। अगर इसमें इन्वॉल्व है और कोई चीज़ छुपा रहा है तो आप डिटेल इन्वेस्टिगेशन तो कर ही नहीं सकते क्योंकि ये आपके आउटसाइड दी स्कोप हो जाएगा। तो डिटेल इन्वेस्टिगेशन होगा नहीं तो ऑब्वियसली आप इस फ्रॉड को पकड़ नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे एक लिमिटेशन हो गई कि आप यहाँ पे एविडेंस को ऑब्टेन करने के लिए एबिलिटी नहीं हो पाएंगे, एबल नहीं हो पाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फ्रॉड करने का एक चांस हो रखा है, ठीक है। तो कहता है पॉसिबिलिटी that management और अदर एम्प्लॉयज़ भी हो सकते हैं, मैनेजमेंट भी हो सकता है, अदर पर्सन भी हो सकते हैं। कहता है कि नॉट प्रोवाइड इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड ना करे, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। फ्रॉड करने का यहाँ पे चांसेस होता है। तो फ्रॉड यहाँ पे may involve sophisticated and carefully organise scheme. मैंने कहा था सर यहाँ पे आगे भी आपको कहा कि फ्रॉड के बारे में हमें आगे भी पढ़ना है चैप्टर में। फ्रॉड एक सोफिस्टिकेटेड एक्ट होता है, ठीक है। सोफिस्टिकेटेड मतलब कि एकदम प्लानिंग के साथ बनाया हुआ एक एक्ट होता है, स्कीम होता है, ठीक है, जहाँ पे बिल्कुल एकदम से प्लानिंग होती है कि किस तरीके से हमें ये चीज़ छुपानी है, ठीक है, इसे हम कहते हैं फ्रॉड। तो फ्रॉड होने के चांसेस होते हैं और फ्रॉड जहाँ पे होगा ऑब्वियसली वहाँ पे हमें रिस्क सबसे ज़्यादा होगा कि ऑडिटिंग हो सकता है गलत हो जाए, ठीक है। लेकिन डिटेल इन्वेस्टिगेशन ना होने के कारण ये भी आपका एक लिमिटेशन बन जाता है। इसके बाद थर्ड पॉइंट ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि सर डी आपका ऑडिटिंग जो है वो इन्वेस्टिगेशन नहीं है, ठीक है, इसका इन्वेस्टिगेशन नेचर नहीं होता, आप नॉर्मल इंक्वायरी कर सकते हैं लेकिन इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पाएंगे, तो ये एक बड़ा आपका लिमिटेशन रहता है। इसके बाद कहता है टाइमलीनेस। कई बार क्या होता है कि लास्ट टाइम पे आपको जो है ऑडिटिंग करने के लिए कहा जाए। अब लास्ट टाइम पे ऑडिटिंग करने के लिए कहा जाए तो यहाँ पे ध्यान रहे सर, ऑडिटिंग का अगर काम आप लेते हैं तो ऑडिटर यहाँ पे ये नहीं कह सकता कि सर हमारे पास में टाइम नहीं था, कॉस्ट ज़्यादा थी, ऐसी वगैरह वगैरह चीज़ें, फिर आप ये नहीं कह सकते कि इसकी वजह से हम यहाँ पे नहीं कर पाए। अगर आपने काम लिया है तो उसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टाइमलीनेस को ध्यान में रखते हुए, टाइमलीनेस को ध्यान में रखते हुए अपनी रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। आपका लास्ट टाइमिंग होता है, उस टाइम के हिसाब से आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ती है।
अब मैनेजमेंट ने आपको लास्ट टाइम पे सारी इन्फॉर्मेशन दी है तो आपको टाइमली तो कंप्लीट करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी लाइबिलिटी होती है, ठीक है, कि टाइमली आपका ऑडिट कंप्लीट हो, ठीक है। अब सीधी सी बात है, देखिए आपके पास में टाइम कम है, काम ज़्यादा है, तो आप कहीं ना कहीं क्या होगा सर, टाइम कम है, वर्क ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं वर्क की जो क्वालिटी है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी, ठीक है। कुछ चीज़ें ऐसी होगी जो हमें देखनी चाहिए थी लेकिन रह गई, कुछ चीज़ें ऐसी थी कि हमारे पास में इससे रिलेटेड एविडेंस ऑब्टेन करना था लेकिन नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि बिकॉज ऑफ टाइम, हमारे पास इतना टाइम ही नहीं था, हमने ऊपर ऊपर से सारी चीज़ों को देख लिया। तो ये भी एक लिमिटेशन होता है टाइमलीनेस, ठीक है। इसके बाद कहता है फ्यूचर इवेंट, कहता है कि फ्यूचर इवेंट से रिलेटेड तो ऑडिटर यहाँ पे श्योरिटी दे नहीं सकता। फॉर एग्जांपल कोविड से पहले पहले ऑडिटर ने यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनी का देख के ये बताया था कि सर कंपनी का यहाँ पे जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो एकदम बढ़िया है, मतलब कि दो तीन साल तक आराम से चलेगी, पाँच साल तक आराम से चल सकती है कंपनी, ठीक है। लेकिन उसके बाद अचानक से कोविड आ गया। अब कोविड के बारे में क्या आप पहले से पता है? आंसर इज़ नो. उसके बाद अचानक से कोविड आ गया और उसके कारण कंपनी को यहाँ पे लिक्विडेट होना पड़ा। तो क्या ये, क्या ये ऑडिटर की गलती है? आंसर इज़ नो, क्योंकि फ्यूचर इवेंट जो है वो एग्जैक्ट आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना ये तो किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। तो फ्यूचर इवेंट भी एक तरीके से लिमिटेशन है, क्योंकि फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है। क्या ऑडिटर इसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल रहेगा? आंसर इज़ नो. ये आपका एक लिमिटेशन है कि हो सकता है यहाँ पे जो ऑडिटर कह रहा है वो उसके हिसाब से ना हो, क्योंकि ऑडिटर ने जो है करंट इन्फॉर्मेशन के हिसाब से कहा था कि सर कंपनी पाँच साल तक और चल सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इसके बाद फ्यूचर ऐसे इवेंट हो गए जिसकी वजह से कंपनी को लिक्विडेट तुरंत होना पड़ा, ठीक है। तो ये एक लिमिटेशन है, इसमें कोई गलती नहीं थी ऑडिटर की, लेकिन ये एक लिमिटेशंस है, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे आपके पास में एक दो तीन चार पाँच, पाँच लिमिटेशंस है जो एज इट इज़ आपको इस तरीके से याद रखनी होगी, ठीक है। इसके बाद व्हाट इज़ एंगेजमेंट, एंगेजमेंट का मतलब क्या होता है, ठीक है, ये ऑडिट के बारे में पूछ रहा है, ऑडिट के बारे में पूछ रहा है। यहाँ पे कहता है कि engagement means an arrangement to do something, ठीक है, कुछ अरेंजमेंट करना ये आपका एंगेजमेंट होता है। In the context of audit, कहता है auditing, it means a formal agreement between auditor and client under which auditor agree to provide auditing service, ठीक है। It takes shape of environment, sorry engagement letter. यहाँ पे कहता है कि सर एंगेजमेंट का मतलब क्या होता है, तो कहता है कि एंगेजमेंट का मतलब क्या हुआ सर? एंगेजमेंट का मतलब होता है कि हम यहाँ पे एक एग्रीमेंट बनाते हैं ऑडिटर और क्लाइंट के बीच में, ठीक है। जब ऑडिटर अपॉइंट होता है तो वो कुछ कंडीशंस पे अपॉइंट होता है कि उनका वर्क क्या रहेगा, क्या-क्या चीज़ें उनको काम कंप्लीट करनी है, ठीक है। ये सारी एग्रीमेंट्स होते हैं और ये एग्रीमेंट होता है, एग्रीमेंट में जो कंडीशंस यहाँ पे लिखी गई उसे हम कहते हैं एंगेजमेंट। और ये जो कंडीशन जिस पेपर पे लिखी गई, जिस लेटर पे लिखी गई है, उसे हम कहते हैं एंगेजमेंट लेटर, ठीक है। तो एंगेजमेंट का मतलब बेसिकली हमने जो एग्री किया हुआ कंडीशंस है, ठीक है, उसे हम कहते हैं एंगेजमेंट, और वो जिस चीज़ पे लिखा गया है उसे हम कहते हैं एंगेजमेंट लेटर, ठीक है। सिंपल सा पॉइंट होता है कि जिस कंडीशन पे अपॉइंटमेंट हुई है, जिस कंडीशन पे एग्रीमेंट हुआ है, उस एग्रीमेंट को हम यहाँ पे कहते हैं, एग्रीमेंट की कंडीशन को कहते हैं एंगेजमेंट, एंगेजमेंट। और एंगेजमेंट लेटर किसे कहते हैं, जो एग्रीमेंट यहाँ पे जिस चीज़ पे लिखा गया है, ठीक है, उस चीज़ को हम एंगेजमेंट लेटर कहते हैं। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आता है external audit engagement. External audit engagement का मतलब क्या होता है? एक्सटर्नल ऑडिट एंगेजमेंट का मतलब यहाँ पे होता है कि the purpose of external audit engagement is to enhance the degree of confidence of intended user. और यूज़र का अब यहाँ पे आप एग्जांपल देख चुके हैं कि फॉर एग्जांपल बैंकर हमारे यूज़र्स हो सकते हैं, गवर्नमेंट हमारे यूज़र्स हो सकते हैं। गवर्नमेंट को अगर किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ऑब्वियसली वो आपके ऑडिटिंग रिकॉर्ड्स को आप ध्यान में देंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, एक काम करते हैं दोस्तों, यहाँ से हम नेक्स्ट दो ही पेज है तो दो पेज को हम नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे, राइट। नेक्स्ट लेक्चर में हम इस दो पेज को कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट पेज भी आपको मिल जाएंगे, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके रिलेटेड और भी आगे बढ़ जाएंगे।